Hello students, I am Aarti and I heartily welcome you all to my YouTube channel Arti Education World. My dear students, इस वीडियो में हम आपकी नाइन्थ क्लास की सोशल साइंस की worksheet नंबर 78 करेंगे, जिसकी डेट है 30 January 2021। My dear students, ये जो आपकी worksheet आई है ये आपके पार्ट चार यानी कि जलवायु पार्ट से है, जो है एक रिवीजन worksheet. अब हम रोज़ रिवीजन ही कर रहे हैं अपनी SST में, तो ये भी एक रिवीजन की worksheet है। लेकिन बच्चों इसमें क्वेश्चन देखिए किस तरीके से आए हैं और कितने क्वेश्चन आए हैं इसमें आपके। अगर हम टोटल क्वेश्चंस की बात करें तो जैसे कि ज़्यादातर worksheet में आते हैं रिवीजन की टेन क्वेश्चंस हैं, पाँच क्वेश्चन हैं आपके वेरी शॉर्ट यानी कि अति लघु प्रश्न, जो एक आपको एक लाइन में, एक शब्द में या एमसीक्यू में जो क्वेश्चन आते हैं। फिर है आपके स्रोत आधारित प्रश्न, यानी कि आपको अनुच्छेद पढ़ना है और दो क्वेश्चंस का आंसर देना है, राइट। उसके बाद आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर सेवन और क्वेश्चन नंबर एट, जो हमें एट्टी वर्ड्स में दे रहे हैं। नाइन टेन जो आपके क्वेश्चन हैं वो हमें देने हैं एट्टी टू हंड्रेड वर्ड्स में क्वेश्चंस के answer. Okay, let's start the questions of this worksheet. My dear students, if you are new on my channel, please subscribe the channel. First question जो है आपका, नीचे दिए गए स्थानों में से किस स्थान पर विश्व में सबसे अधिक वर्षा होती है? तो बच्चों जब हम पढ़ा करते थे ना उस टाइम तो होती थी चेरापूंजी में, लेकिन अभी जब आप पढ़ रहे हैं तो अब वो स्थान हो गया है मासिनराम, क्योंकि चेरापूंजी में भी बहुत ज़्यादा वर्षा होती है, लेकिन अब सबसे ज़्यादा जो वर्षा जो आपकी मापी गई है वो आपकी मासिनराम में है। ठीक है, तो आप मासिनराम पढ़ोगे। अब तो कई वर्षों से इनफैक्ट मासिनराम है, पहले चेरापूंजी थी। किन पवनों के कारण मालाबार तट पर वर्षा होती है? तो ये तो आप भली भांति जानते हैं, मालाबार तट पर तक दक्षिण पश्चिमी मानसूनी पवनों के द्वारा वर्षा होती है। तो ये लिख देंगे आप सेकंड क्वेश्चन का answer. Third question is, Bharat में मानसून की सबसे पहली वर्षा कहाँ होती है? तो इसका आंसर भी आप सबको पता है, भारत में मानसून की सबसे पहली वर्षा होती है केरल में। और बच्चों ये जो हमने तीनों क्वेश्चन करे ना, ये जीके के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे वो आपका किन पवनों के कारण मालाबार तट पर वर्षा होती है, और भारत सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट तो है आपका भारत में मानसून की सबसे पहली वर्षा कहाँ होती है, केरल में, और सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है, मासिनराम में। ठीक है, ये तो आपको याद रखना है, अब भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इलेवेंथ में भी इंपॉर्टेंट रहेंगे और ट्वेल्थ में भी अगर आप SST लेते हैं तो।
मतलब SST का सब्जेक्ट, मतलब जो आपका अगर आप इस तरीके के सब्जेक्ट आपके रहेंगे तो इम्पोर्टेंट रहेगा। मानसून प्रस्फोट क्या है? अचानक ही कई दिनों तक वर्षा का लगातार होना और प्रचंड रूप रखना मानसून का फटना कहलाता है, इसी को कहते हैं मानसून प्रस्फोट। तो ये लिख देंगे आप क्वेश्चन नंबर चार के आंसर में। ओके, चलिए तो अब चलेंगे हम आपके स्रोत आधारित प्रश्नों पे, लेकिन उससे पहले कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, क्योंकि अभी नहीं है आपका पांचवा क्वेश्चन, आपको ऐसे ही करना है, उसके बाद करेंगे अनुच्छेद पढ़ेंगे। जलवायु में महाद्वीपीय अवस्था का क्या अर्थ है? तो समुद्र का जल वायु पर समकारी प्रभाव पड़ता है, जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती है यह प्रभाव कम हो जाता है। वे वह लोग विषम मौसमी अवस्थाओं का महसूस करते हैं, इससे ही जो महाद्वीपीय अवस्था कहते हैं। तो आपको ये तो मैंने कल भी बताया था, मतलब कल इन द सेंस जो आपकी लास्ट worksheet आई थी इससे पहले ही worksheet नंबर सेवेंटी सेवन, जो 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 जगह होती हैं जो समुद्र के जल से दूर होती हैं समुद्र से, तो क्या होती है, अलग चीज़ें होती हैं, और जो समुद्र के पास होती हैं तो वहाँ क्या होती हैं, वहाँ विषम है ना मौसमी होता है, और जो उसके पास होती है वहाँ सम होता है। मतलब वहाँ पर जो मौसम है वो लग, लगभग एक सा बना रहता है, जबकि दूर वाले इलाकों में जो मौसम है उसकी अवस्थाओं में काफ़ी चेंज देखने को मिलता है। तो अब जलवायु में महाद्वीपीय अवस्था क्या है, इसका समकारी प्रभाव समुद्र की दूरी बढ़ने पर प्रभाव कम होता है, लेकिन वो लोग विषमी विषम मौसमी अवस्थाओं को महसूस करते हैं और इसे महाद्वीपीय अवस्था कहते हैं। तो ये लिख दिया आपने प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर। चलिए अब पढ़ेंगे हम आपका अनुच्छेद और करेंगे क्वेश्चंस के आंसर। माय डियर स्टूडेंट्स, देखते हैं क्या है इसमें। लू ग्रीष्म काल काल का एक प्रभावी लक्षण है। तो आप जानते ही हो ग्रीष्मकाल यानी कि गर्मी की ऋतु, जब गर्मी होती है तो लू चलती हैं। लू यानी कि जो गर्म हवाएँ होती हैं, ये धूल भरी गर्म व शुष्क पवनें होती हैं जो कि दिन के समय भारत के उत्तर और उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में चलती हैं। तो हम भी तो नॉर्थ इंडिया में रहते हैं, उत्तरी भाग में रहते हैं। तो क्या होता है जब गर्मी होती है तो दिन में धूल भरी, मतलब क्योंकि उस टाइम बारिश नहीं होती तो धूल रहती है उस हवा में, और बिल्कुल सूखी जो हवाएँ चलती हैं उन्हीं को लू कहते हैं, जो हमें गरम गरम लगती हैं। कभी-कभी ये देर शाम तक जारी रहती हैं और जब खूब गर्मी होती है, गर्मी का प्रकोप रहता है, तो लुओं का भी प्रकोप जारी रहता है, ये रात शाम तक रहती है। इस हवा का सीधा प्रभाव घातक भी हो सकता है और हम उस टाइम आप देखते होंगे कि लुओं से बचने के लिए नींबू पियो, ये खाओ, वो खाओ। क्यों? क्योंकि अगर लू लग जाती हैं तो हमें कई सारी समस्याएं हो जाती हैं। लुएँ बहुत कई बार बहुत डेंजरस हो सकती हैं। उत्तरी भारत में मई महीने के दौरान सामान्यतः धूल भरी आंधियाँ आती हैं। तो कई बार क्या होता है, जब गर्मी होती है, बहुत तेज़ आंधी आती है, तूफान आ जाता है, उसमें धूल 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 पूरे घरों में भर जाती है ना, तो ये मई में होता है। और मई में एक कारण और भी होता है बच्चों इसका, क्योंकि इस टाइम जो किसान हैं गेहूं काटते हैं और गेहूं की फसल के बाद जब वो उसका भूसा अलग करते हैं और गेहूं अलग होता है तो वो जो भूस होता है वो भी उड़ जाता है इसमें हवाओं वगैरह में। ये आंधियाँ अस्थायी रूप से आराम पहुंचाती हैं क्योंकि ये तापमान को कम कर देती हैं तथा अपने साथ ठंडे समीर व हल्का वर्षा लाती हैं। तो आपको पता ही है जब आंधी चलती है तो अपने साथ मौसम को भी बदल देती है, है ना। ठंडी समीर यानी कि हवा को लाती है, हल्की बारिश भी आ जाती है। इस मौसम में कभी-कभी तीव्र हवाएं यानी तेज हवाओं के साथ गरज वाली मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। मूसलाधार मतलब बहुत तेज। इसके इसके साथ प्राय हिमवृष्टि भी होती है। हिमवृष्टि जो थोड़ा बहुत ओले वगैरह पड़ जाते हैं। बैसाख के महीने में होने के कारण पश्चिमी बंगाल में इसे काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये बैसाख के महीने में होती है तो बैसाख से बैसाखी, तो काल बैसाखी के नाम से इसको जाना जाता है। अब बताना है हमें इसके प्रश्नों के उत्तर, जो दो प्रश्न हैं, लू की विशेषताएं लिखिए और काल बैसाखी क्या है। तो चलिए लिख देते हैं लू की विशेषता। तो लू की विशेषता क्या बताई है? लू ग्रीष्मकाल का एक प्रभावी लक्षण है। यह धूल भरी गर्म और शुष्क पवनें होती हैं जो कि दिन के समय भारत के उत्तर और उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में चलती हैं। कभी-कभी ये देर शाम तक जारी रहती हैं। इस हवा का सीधा प्रभाव घातक भी हो सकता है। तो लू की इतने सारी विशेषताएं हमने अनुच्छेद में पढ़ी और हमने वो सारी की सारी लिख दी हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका अनुच्छेद आधारित प्रश्न नंबर छः के पहले का उत्तर। आप देखते हैं प्रश्न नंबर छः में ही जो दूसरा क्वेश्चन स्रोत आधारित है, काल बैसाखी क्या है? तो आप लिख दो पूरा। पश्चिमी पश्चिमी बंगाल में तीव्र हवा के साथ होने वाली मूसलाधार वर्षा जो भारी तबाही का कारण बनती है, यह वर्षा वैशाख के महीने में होने के कारण इसे काल वैसाखी बोला जाता है। समझ गए? जो पश्चिम बंगाल में तेज हवाएं चलती हैं और उसके साथ बहुत तेज बारिश आ जाती है ना, तो बहुत सारी तबाही हो जाती है उससे, है ना। किसी की फसल, जैसे कई चीज़ें पकी हुई होती हैं, जैसे सरसों वगैरह, वो सारी फूट जाती है, सब बेकार हो जाती हैं। गेहूं की फसल होती है वो बर्बाद हो जाती है। तो फिर इसे काल बैसाखी, मतलब काल आ गया बैसाखी में, तो ये काल बैसाखी के नाम से आप ऐसे याद कर लीजिए। याद करने की ट्रिक है कि काल आ गया बैसाखी में, ठीक है, काल बैसाखी। चलिए अब आ जाते हैं प्रश्न नंबर सात पे, भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक हैं? तो आप लिख दीजिए कौन कौन से कारक हैं। एक तो है अक्षांश। अक्षांश पर किसी देश की स्थिति का प्रभाव जलवायु पर पड़ता है। जो बिल्कुल अक्षांश के कोने पे होते हैं, उत्तरी दक्षांश पे या दक्षिण दक्षिणी अक्षांश पे, वहाँ पे बहुत सर्दी होती है और बीच में आने से क्या होता है, गर्मी बढ़ती जाती है। ऊंचाई, ऊंचाई के बढ़ने पर भी तापमान की कमी हो जाती है। अगर हम पहाड़ी एरिया में चले जाएं तो वहाँ पे क्या होता है, आज तापमान कम हो जाता है। समुद्र से दूरी, अगर समुद्र से दूर होने पर विषम जलवायु होती है और सम, निकट होने पर सम जलवायु एक सी बनी रहती है समुद्र के पास। और समुद्र से दूर जैसे कि हमारी दिल्ली, कभी होता है पचास डिग्री, कभी होता है बीस डिग्री, है ना। महासागरीय धाराएं, और आजकल तो चार डिग्री, पाँच डिग्री, सात डिग्री इतना तक न्यूनतम जो इसका टेम्परेचर है, न्यूनतम तापमान मापा जा रहा है। महासागरीय धाराएं, गर्म महासागरीय धा, महासागरीय धाराओं के प्रभाव के कारण जलवायु सम और ठंडी धाराओं के कारण जलवायु कैसी हो जाती है, विषम होती है। तो ये लिख देंगे आप, ये सब इसके जलवायु प्रभाव कर के जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक। एक और लिखिए, वायुदाब। किसी भी क्षेत्र का वायुदाब उस स्थान के अक्षांश और ऊंचाई पर निर्भर करता है। उसका जो जो एयर प्रेशर होता है वो किस पे डिपेंड करता है, जो वहाँ का अक्षांश कितना क्या है और उसकी ऊंचाई कितनी है, है ना। तो ये सब डिपेंड करता है हमारी जलवायु पे। अब चलते हैं प्रश्न नंबर आठ पर। प्रश्न नंबर आठ जो आपकी worksheet में है बच्चों, वो ये पूछ रहे हैं प्रश्न नंबर आठ में, मानसून भारत को एक सूत्र में बांधने वाला क्यों समझा जाता है? कि मानसून भारत को एक सूत्र में बांधे रख, रख, रखे हुए है। यह मानसूनी पवनें हमें जल प्रदान कर कृषि की प्रक्रिया में तेजी लाती हैं। भाई जल मिलता है तो फिर कृषि की प्रक्रिया शुरू हो जाती है, खेतों की जुताई, गुड़ाई, बुड़ाई, बुआई, और वह संपूर्ण देश को एक सूत्र में बांधती है। भारत के लोगों का संपूर्ण जीवन मानसून के इर्द गिर्द ही घूमता है, इसलिए मानसून को एक सूत्र में बांधने वाला समझा जाता है। अगर हमारा होता है या एक या दो नंबर का तो बच्चों हम ये भी लिख सकते थे इसका आंसर, लेकिन my dear students क्योंकि ये करना है हमें अस्सी वर्ड्स में, तो हमें इतना तो लिखना पड़ेगा। पहला, पूरा भारतीय भूदृश्य, इसकी जीव तथा वनस्पति, कृषि चक्र, त्योहार, उत्सव आदि सभी मानसूनी लय के चारों ओर घूम रहे हैं। सभी भारतवासी प्रतिवर्ष मानसून के आने की प्रतीक्षा करते हैं और यह मानसूनी पवनें हमें जल प्रदान कर कृषि की प्रक्रिया में तेजी लाती हैं और संपूर्ण देश को एक सूत्र में बांधती हैं। ठीक है, तो समझ गए, इसमें समझाने वाले की तो कोई बात नहीं है, सारा आप समझ गए होंगे, इजी लैंग्वेज में लिखा हुआ है। चलिए हो गया आपका क्वेश्चन नंबर एट। अब है हमारे क्वेश्चन नंबर नाइन की बारी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या पूछ रहा है, भारत में होने वाली मानसूनी वर्षा और उसकी विशेषताएं बताइए। चलिए बता देते हैं, भारत में होने वाली मानसूनी वर्षा और उसकी विशेषता इस तरीके से है। वर्षा का समय व मात्रा, देश की अधिकांश गर्मी के मौसम में होती है, जो देश की अधिकांश वर्षा लिखी है यहाँ पे, है ना, यहाँ पे वर्षा छूट गया बच्चों, मैं दोबारा से लिखती हूँ आप लोगों के लिए, वर्षा, है ना। तो जो ज़्यादातर बारिश कब होती है? ज़्यादातर बारिश होती है गर्मी के दौरान। असमान वितरण, देश में वर्षा का वितरण समान नहीं है, ये भी बताया। कहीं पे तो जैसे मासिन राम में तो सबसे ज़्यादा बारिश होती है, राजस्थान के कई इलाके ऐसे हैं जहाँ बिल्कुल बारिश नहीं होती। अनिश्चितता, और भारत में होने वाली जो मानसून मानसूनी वर्षा की मात्रा पूरी तरह से निश्चित नहीं है कि हर बार इतनी आनी है इतनी ही रहेगी। कभी तो किसी साल तो बाढ़ इतनी आती है इतनी आती है, और किसी किसी बार सूखा काफ़ी पड़ जाता है। आई एम सॉरी बच्चों। चलिए, मूसलाधार बारिश, मूसलाधार वर्षा कह लीजिए, बारिश छोड़िए। मानसूनी वर्षा अत्यधिक मात्रा में और कई कई दिनों तक लगातार होती है, है ना। जब क्या क्या होता है, मूसलाधार क्या होता है, जब खूब तेज बारिश आती है और लगातार होती रहती है, लगातार मतलब रुकने का नाम नहीं लेती, तो उसे मूसलाधार कहते हैं। शुष्क अंतराल, कई बार शुरुआत में मानसूनी वर्षा लगातार न होकर कुछ दिन या सप्तों के अंतराल से होती है। मतलब क्या होता है, मानसून आ गया, क्या देते हैं भाई, जून में मानसून आ गया, है ना, और जून में मानसून आया 20 जून को और 25 जून तक तो बारिश हुई, और फिर पच्चीस जून से लेके 10 जुलाई तक कुछ नहीं हुआ, तो इसको इसी को शुष्क पीरियड कहते हैं, यानी कि शुष्क अंतराल कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका प्रश्न नंबर नाइन। अब चलिए last question of this worksheet is, उत्तर भारत के पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर वर्षा की मात्रा घटती जाती है, इसके क्या कारण है? तो प्यारे बच्चों, अगर आप नए आए हो चैनल पर, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना और नोटिफिकेशन बेल भी दबाया करो, जिससे आपको आपको वीडियो के नोटिफिकेशन ज़रूर मिले, है ना। और आप मेरी वीडियो से पढ़ें, अपना होमवर्क करें, मैं तो यही चाहती हूँ बच्चों, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और बच्चों, आपको वीडियो कैसी लगी आप comment section में ज़रूर बताया करें, है ना। तो जो भी आपकी कोई query है आप उसको भी पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए, भारत में पूरब से पश्चिम की ओर वर्षा की मात्रा इसलिए घटती है, क्यों घटती है? देखो, क्योंकि जो बंगाल की खाड़ी से मानसून भारत में सबसे पहले उत्तर पूर्व में प्रवेश करता है। सबसे पहले कहाँ से आता है? बंगाल की खाड़ी से। ऊंचे हिमालय पर्वत इन्हें आगे नहीं जाने देते, क्योंकि हिमालय उन्हें रोक लेता है। वाष्प से भर, वाष्प से भरी होने के कारण पवने की ये शाखा इस भाग में खूब करती हैं, बारिश खूब करती हैं। इसके बाद ये हिमालय के साथ साथ पूरब से पश्चिम की ओर बढ़ने लगती हैं। जैसे जैसे ये आगे बढ़ती हैं इसमें वाष्प की मात्रा कम हो जाती है। अब धीरे धीरे कम बढ़ आगे बढ़ रही हैं तो वाष्प कम होता जा रहा है। इसका रिजल्ट ये निकलता है कि उत्तरी भारत में पूरब से पश्चिम की ओर जाते हुए वर्षा की मात्रा क्या हो जाती है, कम होती जाती है। तो ये लिख दिया हमने क्वेश्चन नंबर दस का आंसर। होपफुली वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो बच्चों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। And my dear students, thank you, have a good day.